अभी तब के इलेक्ट्रिक स्कूटर तो छोड़िये पैट्रोल स्कूटर में भी इतना स्पेस किसी स्कूटर के अंदर नहीं मिलता जैसे के हम बटन दबाएंगे गाड़ी आपकी ओन हो गई नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मैं सौगत करता हूँ आप सभी का एक न्यू वीडियो में तो मेरे सामने खड़ा है चम चमाता हुआ हिंदुस्तान का एक अपना न्यू इलेक्ट्रिक स्कूटर तो दोस्तों इस स्कूटर के बारे में पूरा मैं रिव्यू में बताऊंग क्या कॉस्ट है क्या स्पेशलिटी है स्कूटर की और सबसे एहम बात यह है दोस्तों कि यह अपने भारत का स्कूटर है तो इस वीडियो को स्किप करें वे ना पूरा देखिएगा वीडियो को अभी से लाइक कर दें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड्स मेरे वीवर्स इच्चुक है इस स्कूटर के बारे में जानने के लिए बिल्कुल भाया मैं इस स्कूटर के सारे जानकारी दूँगा बिल्कुल न्यू लोक है इसका एक्दम एंटिक लोक है मतलब आप उसको कुछ भी कह सकते हो बहुत ही प्यारा प्रीमियम डिजैन में अच्छे भी आने दिखाई हुए हैं बाकी पावर इसकी काफी अच्छी है 170 kg प्लस आप इस पर वेट अराम से ले सकते हैं दो बंदे प्लस अपना थोटा गोटा क्रोसीरीस वगरा का समान आप इस पर करी कर सकते हैं और बहुत ही प्रीमियम लोक है जैसे आपने देखिए लुक है और हाइट वगरा इसकी बहतरीन मिलने वाली है काफी अच्छी आपको इसके अंदर जगे मिलेगी हम इसको एक फैमिली स्कूटर भी कह सकते हैं लुक वाइस बहुत अच्छा है फोटोग्राफी में भी काफी अच्छा लगता है यह आपको मेंट्स का डिगी स्प स्कूटर तो छोड़िए पैट्रोल स्कूटर में भी इतना स्पेस किसी स्कूटर के अंदर नहीं मिलता काफी डीप है आप इसमें हेल्मेट रख सकते हैं और बहुती अच्छा स्कूटर है बड़े साइसका हेल्मेट प्लस ग्यासीरीस का समान आप इसमें एजली रख सकते और सबसे बड़ी है इसका सिक्यूर्टी में देखिए दो चावी एंद दो रिमोट आयते हैं इसको सेंटर लॉकिंग भी बोलते हैं एंटी ट्विफ्ट अलारम और कीलेस एंट्री भी ले सकते हैं तो जैसे कि हम बटन दबाएंगे गाड़ी आपकी आउन हो गई विदा जैसे शरारती बच्चे होते हैं अपना चावी निकाल लेते हैं इसकोटर से चलती गाड़ी से तो आप इसको पॉकेट में रखी और स्कूटर कीलेस चलेगा आपका कोई भी इशू नहीं है आप स्कूटर की से ही चालू कर सकते हैं और आप इसको की से ही ऑन कर सकते हैं और charging socket आया था है यहां पर इसको easily घर की किसी भी socket में charger को लगा सकते हैं और यह charging socket इसमें दिया हुआ है और foot mat के पास काफी foot space है काफी अच्छा foot space आपको मिल जाता है तो दोस्तों इस scooter में आपको RTO registration की भी कोई need नहीं है शुरक्सा के लिए helmet आपको पहनना जरूरी है non race station scooter है under limit है speed काफी कम रहेगी और sufficient speed रहेगी शेहर के लिए तो दोस्तों इसके अंदर lead acid battery का setup आता है जिसमें ये 60 volt का charger आता है घर के normal किसी भी board में लग जाएगा और auto cut off होता है रात को आप लगा के इसको छोड़ सकते हैं battery followने के बाद automatically off हो जाता है lead acid battery में इसका जो charging time है 6-7 hours है और lithium battery option में इसका charging time approximately 3.5 घंटे का रहता है तो range इसकी जो रहती है lead acid में company 70 km क्लेम करती है 50-60 का practical average आपको देखने को मिल जाएगा वहीं अगर आप इसको lithium battery option में रहते हैं तो कई सारे options है 60V 30H and 60V 40H जिसमें की 700 km plus average भी देखने को मिल जाएगा और 72, 80 km का भी average आपको इसली देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आपके बजट के हिसाब से आपको ये scooter मिल जाएगा by default lead acid battery में आता है काफी अच्छा है आपको average मिल जाता है और showroom का address वीडियो में display हो रहा है और number भी आपको दिया हुआ है जिसको भी भाई करना है आप showroom पे visit कर सकते हैं और all over India delivery भी available है आप नीचे दियेगा इन number पे contact कर सकते हैं जहां आप कहींगे वाई scooter पहुच जाएगा तो दोस्तों इसके अंदर tubeless tire आया था है 12 winch का जो की काफी अच्छी आपको performance देगा disc brake आपको front में देखने को मिल जाता है अच्छी braking के लिए और इसके अंदर telescopic suspension आया था जो की काफी अच्छी आपको performance देगा तो काफी अच्छे look के साथ इसमें एक और premium चीज आपको दिखाएंगे जैसे कि ये footrest है अगर हम इसको दवाते हैं वैसे तो foot से ही आप दमाएं तो ये खुल जाता है और half इसको press करेंगे तो ये lock हो जाता है तो काफी premium और smart touch footrest मिल जाता है काफी अच्छा है और बाकी दोस्तों scooter की performance आप test tab लेके ही पता कर पाएंगे एक वार आईए और test tab लीजिए शोरूम का address वीडियो में दे दिया हुआ है तो दोस्तों ये सब थी इस scooter की सारी जानकरी और इसका जो price है वो 69,000 रुपीज एक शोरूम आपको मिल जाएगा और finance भी हम करा सकते हैं finance की सुवधावी उपलब्ध है तो आप जिस मर्जी में चाहें उस offer में ले सकते हैं finance चाहें cash चाहें UPI सब payments mode अवेलेबल हैं आप सवरूम बे विजिट करिए और स्कूटर को लीजिए